आप सब का लबे भाई जेके नगेर में स्वाधत है। प्रशन यह है कि हम कितना खर्च कर रहे हैं जिंदगी बचाने के लिए। जैसा कि आप सब जानते हैं, हम पांच में हफ्ते में जा रहे हैं लागडाउन के। आज हम कहां ख़़े हैं। पूरा देश लागडाउन पे हैं। खतरनाख COVID-19 वाइरस के लिए। भारत का लागडाउन दुनिया में सबसे मुश्किल है। हम कह सकते हैं कि हमने कुछ जिंदगें बचाई हैं इस लागडाउन के दुरान। जिंदगी की कोई कीमत नहीं होती। हम भारतियों ने कभी भी जिंदगी को इतना महत्र नहीं गिया। COVID-19 के लावा। आपकी सुचना है तु। United Nation की रिपोर्ट में आठ लाग बच्चे मरे हैं भारत में। पूर नुट्रिशन, सैनिटेशन और हेल्ट केर की वज़े से। कम से कम हम दो लाग बच्चे बचा सकते थे। मगर यह हो ना सका। अभी कुछ समय पहले गोरगपूर में आउक्सिजन सप्लायर को साथ लाग रुपया नहीं देने के कारण आउक्सिजन कट कर दी गई। और तीस बच्चे मर गए। यह लगभग दो लाग रुपया प्रती बच्चा हुआ। हम एक अच्छी विवस्था क्यों भी कर पाए। विविन सर्वे के अनुसार हम इस करण्ट लाग डाउन में दस लाग करोन रुपय का नुपसाद इंजन एकनामी में हुआ है। यह बहुत मुश्किल है। पैसें के बदले में जिन्दिगी बचाना। इस अर्थ विवस्था का डाउंटर्ण और समस्याय को जनम देगी। जैसे अनेंप्लाइमेंट, बेंक्रफ्ट, डिप्रेशन, सुसाइट रेट इंक्रीस, डमेस्टिक वाइलेंस, क्राइम, टेरिडम, टेरिजम, एक्सेट्रा। हम विश्म मांचेत्र में एक जिम्मेदार नेशन है। हमें किसी भी स्तिती में करोना के खिलाफ लडाई जीतनी है। लेकिन हम अर्थ व्वस्था को भी इग्नोर नहीं कर सकते। हमें इसके खिलाफ भी योजना बन तरीके से लडाई लड़नी पड़ेगी। हमारे पास खुश और नेत्रत्र है। हमें उमीद रखनी चाहिए कि इस लड़ाई में हम जीत पाएंगे। हर देश्वासी अपना होसला बनाए रखे। हम जरूर काम्याब होंगे। भारत मता की जय।